आज आप सभी बच्चों का PAHALWAN GURUDEEN PUBLIC SCHOOL में स्वागत है। बच्चों, आज मैं पूजा कुशवाहा आपको जयशंकर प्रसाद जी के जीवन परिचय के बारे में बताऊंगी। हिंदी के साहित्य के महान कवि, नाटककार, कहानीकार एवं निबंधकार श्री जयशंकर प्रसाद जी का जन्म सन अठारह सौ नवासी ईस्वी में काशी के प्रसिद्ध सुगनी साहू परिवार में हुआ था। इनके पिता बापू देवी प्रसाद काशी के सम्मानीय और धनी व्यक्ति थे। इनकी प्रारंभिक शिक्षा घर पर ही हुई तथा स्वाध्याय से ही इन्होंने अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू और फारसी तथा श्रेष्ठ ज्ञान प्राप्त किया और साथ ही वेद, पुराण, इतिहास, दर्शन आदि का भी गहन अध्ययन किया। माता पिता तथा बड़े भाई की मृत्यु हो जाने पर इन्होंने व्यवसाय और परिवार का उत्तरदायित्व संभाला ही था कि युवावस्था से पूर्व ही भाभी और पत्नी की मृत्यु से इनके ऊपर विपत्तियों का पहाड़ ही टूट पड़ा। फलतः वैभव के पालने में झूला इनका परिवार ऋण के बोझ से दब गया। इनको विषम परिस्थितियों से जीवन भर संघर्ष करना पड़ा, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी और निरंतर साहित्य सेवा में लगे रहे। क्रमशः प्रसाद जी का शरीर चिंताओं से जर्जर होता गया और अंततः यह क्षय रोग से ग्रसित हो गए। चौदह नवंबर सन उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी को केवल अड़तालीस वर्ष की आयु में इन्होंने इस संसार से विदा ले ली। कृतियाँ प्रसाद जी ने काव्य, नाटक, कहानी, उपन्यास और निबंध की रचना की। इनकी प्रमुख कृतियों का विवरण निम्नलिखित है। नंबर पहला है नाटक स्कंदगुप्त, अजातशत्रु, चंद्रगुप्त, विशाख, ध्रुव स्वामिनी, कामना, राज्यश्री, जन्मेजय का नागयज्ञ, करुणालय, एक घूंट, सज्जन, कल्याण का कल्याणी परिणय आदि। कहानी संग्रह छाया प्रतिध्वनि, आकाशदीप तथा इंद्रजाल प्रसाद जी की कहानियों के संग्रह हैं। उपन्यास कंकाल, तितली और इरावती अपूर्ण प्रसाद जी ने अपने इस उप, इन उपन्यासों में जीवन की वास्तविकता तथा आदर्शोन्मुख चित्रण किया है। निबंध संग्रह काव्य कला तथा अन्य निबंध इसे निबंध संग्रह में प्रसाद जी ने गंभीर चिंतन तथा साहित्य संबंधी स्वस्थ दृष्टिकोण की अभिव्यक्ति हुई है। नंबर पाँच काव्य कामायनी महाकाव्य, आंसू, झरना, लहर आदि प्रसिद्ध काव्य कामायनी श्रेष्ठ छायावादी महाकाव्य हैं। थैंक यू बच्चों।